नमस्ते बचों कक्सा बारे में हिंदी साहिते का अध्यन करने वाली सभी बच्चों का यहां स्वागत और अभिनंदन है आपके पाठेग्रम में सामिल हैरी गीति का चंद के लक्षन इसके उदारन और परिक्सा में किस प्राकार से प्रशन पूछे जाएंगे इस विशे पर या सभी पेंक्तियों में समान लक्षन प्राप्त होते हैं इसलिए सम और मात्रा गिनी जाती हैं तो इसलिए मात्रे की इसकी प्रतेक पेंक्ति में 28-28 मात्रे होती हैं कितने-कितने मात्रे होती हैं 28-28 येती हमेसा 16-12 मात्राओं पर प्राप्त होती है या 16-12 मात्राओं पर पाई जाती है प्रतेक पेंक्ति के अंत में पहले लगू और उसके बाद में गूरु वर्ण का ना अनिवार ये या अवस्तिक माना जाता है और तुक हमें सा प्रतेक चरण के अंत में होती है कहां होती है अंत में हमें प्राप्त होती है कुल मिलाकर ये पांच इसकी विसेश इनको याद रखिएगा अब देखते हैं उदारन पहला उदारन लिखा आपके सामने कहती हुई उत्रा के नेत्र जल से भर गए हिमके करनों से मानूपूर्ण हो गए पंकज ने तो यहां पर कि देखिए आपके सामने नजर आ रहे हैं पहले पद में चार फिर पांच छे बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोले, सोले मातर हैं इस पद में हो गई इस चरण में पहले हिसे में उसके बाद में दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारह बारह हो गई हमने बात की थी प्रतेक प्रिंक्ते में 28-28 मातर ही होती है और शोले बारह पर यहां पर फर्राप्त होती है इसी प्रकार से यहां पर भी मातर इस्थापित कर दी हैं ह मने और यहां पर भी कि होई है आप कहन गढ़ना करेंगे तो आपको सोले बारह पर ही मिलेंगे दूसरा है तो यहाँ पर भी आप इनके गणना करके देखेंगे, इस्थाफित पहले से हैं मतरें, तो 16 बारे पर अर्थार थे, प्रतेक बिंक्ते में 28-28 मतरें हैं, और 16 बारे पर येती प्राप्त होती है, अब बात करते हैं, बोर्ड परिक्स हमें प्रसन किस प्रकार से पुछा तो बोर्ड परिक्स हमें एक तो तरीका ये होता है, जैसे यहां दो उधारन दिये हैं, कोई भी उधारन ये भी हो सकते हैं, इनके अलावा भी हो सकते हैं, पुछा जाएगा कि प्रस्तुत पद में प्रायुक्त छंद की पहचान करके उसके लक्षन लिखेंगे, तो छंद कि हैरी गितिगा एक सम्ममातरिक छंद होता है, प्रतेक प्रिक्षन में 28 मातर है, 28-28 होती है, 16-12 प्रियति होती है, अंत में लगुगूरू आते हैं, और है तुक चरण के अंत में मिलती हैं, दूसरा तरीका क्या होता है, यहां लिखा आया ये, कि हैरी गितिगा छंद के लक्षन या विसेशत हैं या पहचान और उधारन लिखिए तो पहले हमें ये वाले इसकी पहचान के जो लक्षन है वो लिखने और उसके पचाते निचे जो उधारन दे रखे वो लिखने उनमें से कोई एक उधारन वहां लिखना होता है तो दोनों प्रकार के से आप तयार रखें अपने आपको और बाउड़ परिक्स के लिए आप सभी को शुम्प कमने नमस्ते धन्यवाद जैहिंद